मीर पेट नगर पालिका वॉर्ड 13 में भारतिय जनता पार्टी पार्षद नरिंद्र कुमार राज के सताधारी टीरस पार्टी में शामल होकर उन्होंने शिक्षा मंत्री सवीदा इंद्रा रड़ी के समक्ष टीरस का गुलावी घमचा धारन कर लिया भारतिय जनता पार्टी का दामन छोड़कर गुलावी कार में बैठे पार्षद नरिंद्र कुमार ने कहा कि मुख्यमंत्री केसियार के शासन को देख कर ही वे टीरस पार्टी की और आकर्शित होकर उसमें शामिल हुए हैं इस कार्यक्रम में मीर पेट नगर निगम क्षेत्र के टीरस अध्यक्ष अरकला कामेश रड़ी उप महापाउर तीगला विक्रम रड़ी निगम के फ्लोर लीडर भूपाल रड़ी टीरस पार्टी के वरिष्ट नेता दीपलाल चोहान कोवूर राकेश माधरी रमेश आधी नेता उपस्थित थे रमंतपोर डिविजिन की पार्षद बंडारु श्रीवानी ने कहा कि सरकार द्वारा मुहया कराई जा रही बीस हजार लीटर मुफ्त जिलापोर्ती के लिए हर कोई अपनी कनिक्षन को आधार के साब जोड़ ले पार्षद बंडारु श्रीवानी ने बताया कि जीहेच एमसी परिधी में मासिक बीस हजार लीटर मुफ्त पेजल योजना का उपयोग करने के लिए इस महा की 31 तारीक के भीतर अपना आधार कार्ड लिंक कराना आवश्यक है उन्होंने इस संबन में जलापूर्ती विभाग के प्रवंद सत्यनाराण के साथ मिलकर जन सामाने से आगर करते वे बताया कि 31 दिसंबर तक अपना आधार कार्ड लिंक कराने के साथ-साथ नलों के मीटर लगवाने तो बीस हजार लीटर योजना सी सप्लाई प्राप्त हो प्रवुत्तम जैस्तुनन अटवांटी उचिता मंचिनीटी पातकम योरहते लगवाने आधार क्यान लिंक की आधार लिंक जैसकोंटे गड़िचिने 13 दिसंबर 31 लोपू योरहते दिनकी हरूल लिंक अंदरु चैसको अले इधी प्रजलोंके एंतागान उपयोग पड़त वेल आधार लिंक जैसकोंटोंगे पोते 13 दिसंबर 31 लोपू योरリंगोंचिने 13 दिसंबर 2 से लुच्जोंटोंगे आधार कारणनी आनसंधना उपयोग जाए दनिवाड ki doen Är Weade गोर्मेंट निर्यम जिसकोंदानी प्री वाट सप्लाय जेपेसी फ्रति इंटी की 21 लीटरलू फ्रति नेला तान कोस्वा जेपेसी आधार कार्ड ने अनसंदन चेसको आल सुसंदी तान तो पार्ट को कमपल्सरी का मीटर वोड पेटको आला इरोंडी ती नियोग इंच गोर्मेंट ने मननकी फ्री वाट सप्लाय की एल्जी ब्लूं तरी सो आई अवकास हान नी अंदर सद्विनी गंजी स्कॉल और कोर्पुट ने से राज्य में रिक्त पड़े सरकारी पदों की भारतिय जनता पार्टी की सरकार से मांग करते वे भारतिय जनता पार्टी बेरोजगारी अंशन पर उतरी नामपली सित भारतिय जनता पार्टी राजिशा का कार्यले में पार्टी अध्यक्ष बंडी संजय ने दीक्षा आरंब की बेरोज़गारों के समर्थन में आरंब की गई भारतिय जनता पार्टी प्रदेश अध्यक्ष बंडी संजे की जीक्षा अंशन कारिक्रम साइंच चार बजे तक चला इस अंशन में बंडी संजे सहित, महिला नेता, विजे शांती, इटेला राजेंदर, स्वामी गौड सहित, पार्टी के सैकलों नेता कारेकरता उपस्थित्थे कृष्ची मन्तरी निरंजन रेड़ी ने आरोप लगाते हुए कहा कि तलंगन प्रदेश में कॉंग्रेस तब EJP मिलकर काम कर रही है क्रिशी मंत्री निरेंजन रेड़ी ने आक्रोश भरेस्वर में कहा कि हुजरवाद उप्चुनाओं में कांग्रेस पार्टी के वोट भारतिय जनता पार्टी उम्मिद्वार को नहीं डाले गहें क्या उन्होंने इस सवाल के साथ भविश्चिवानी करते हुए कहा कि जल्द ही कांग्रेस पार्टी का भारतिय जनता पार्टी में विले हो जाएगा और यह होना निश्चित है उन्होंने बंडी संजे की आलोचना करते हुए कहा कि केंद्र सरकार के नोकरियों की भरतियों की मांग प्रधान मंत्री नरेंद्र मोजी से करने के बजाए वे राज में बेरोजगारी अंशन कर रहे हैं जो उनके लिए शोभा नहीं देता उन्होंने कहा कि भारती ये जनता पार्टी किस उदेशी को लेकर यह सब कर रही है उसे इस बात का खुलासा करने की आवश्यक्ता है कि रास्वा पोराटन लो भागस्मामें लेनी वाल्लू द्रोवपात्र पोशिंचिन वाल्लू पुननिर्मान लो प्रत्यक्षंगा तेलंगाना प्रजल प्रविजना लक्कु वेत्रेकंगा वालक्त ओर्टिस्तना कुस्षितमयने ट्वोंटी शुद्रमयने ट्वोंटी राजिक्या आलो चलतो ना के वोलं प्रतिधी राजिक्या कोणम लो ने जूसी पबंगर्पकुने ट्वोंटी वेक दुर्पूती तो अरकंगा जेस्ट्वुनाद। वेवसायने निलिबट्टनेडों कोसों कोईन वंदल सार्ल जपिनम्में प्रजानिकान कात्ता रुइस्ट्राई उंदी यकडो अधप आतालानी की विस्चरेएपटने ट्वोंटी वेवसायरंगानी यहल राष्णनें लो अक्रभागानन निलिबट्टनेट्वोंटी चल रहितु केंदरंगाने माँ प्रभुत्तों न डुस्तवी वेवसायमें माँ प्राधानेता मोदटी प्राधानेता अन चेप्तिनाट्वोंटी यहकाई का सरकार चेपड़में गादू यहल देशन लो ए रास्ट्रंग उडा विवसायरंगानी उद्देशिन चिपेड़तो बीजेपी राजशा का कार्याले में बंडी संजय द्वारा आरम की गई बेरोजगार अंजन को उस्मानियों विश्वविध्याले सम्युक्त कार्यवाई समेती ने समर्तन दिया है जेसी नेता सुरेश यादव ने कहा कि सरकार रोजगारों की घूशना किये बिना देरी कर रही है जिसे देखते हुए भाजपा वी मन नहीं रहेगी रोजगारों को हासिल करने की मांग को लेकर भारतिय जनता पार्टी राजजशा का कार्याले में भारतिय जनता पार्टी प्रदेश अध्यक्ष, बढडी संजय द्वारा आरभ किये गए अंशन को उस्मानिया विश्पी विध्याले भाजपा नेताओं ने अपना समर्थन दिया उस्मानिया विश्पी विध्याले लाइबरेरी से भारतिय जनदापार्टी राजशा कारेले तक रैली आयुजित की गई विध्यारती नेताओं को आर्ट्स कालेज के पास पुलिस ने रोग दिया जिससे पुलिस सता विध्यारती नेताओं के बीच आपसी संगर्श की स्थिती बन गई जिस दवरान पुलिस ने आंदोलन कारी विध्यारतीयों को गिरफ्तार कर पुलिस थाने ले गई या ऐसा हो तो विध्यारती नेताओं की गिरस्तारी की कई लोगों ने भश्तर ना की है इसके बावजूद भी कई विध्यारती नेताओं ने बंडी संजय की प्रस्तावित अंशन में नामपली पहुँच कर उस कारेक्रम को सफल बनाने में अपना योगदान दिया उध्योग नोटिफिकेशन कोसम विध्यारती लेपी प्यद्येत ना चेप्मर तररर आवडन जर्गिंदी एधैते उध्योग नोटिफिकेशन कारू बंडि संजय कारू उमरी योका दीक्षा चेपट्टिंदो वार कि सम्पूर नम बांतेतु कुड प्रक्टी इंचड़न चरुथन नकड़िक वेल्ले प्लाइत्यों मुड जेड़न दरुथन दिमीमू तद्येत्यों वेल्दाव जी हनमंत राव नी भड़क्ते वे कहा की राजियो में प्रतिबंदित कानून चल रहा है कांग्रेस नायकुला अरेश्टनू खंडिस्ट नारू मनत पाटू एंपी माजी एंपी आनमांत्राव नारू नारू किलंगाने के सरकार के किलाब आज केसी यार फॉर्म हो जिर्रवली के सामने रच्छा बंड़ का कारिक्रम था किसांसेल और पीसीजी के तरफ से हुआ मगर आज क्या हुआ सुबे से सबके घरों पे अटैक जीवन डेटी को बार निकल ले निदे रेवन डेटी को निकल ले ता हरेक आद्वी के घर पे आ रहे इसका मतलब है कोई भी चीज सरकार के किलाब आवाद नहीं उटाना बोलके ये ये डिमोक्रासी में नहीं है हरेक वाद उटाने का राइट है सरकार जवाब देने का राइट है सरकार जवाब देने से पहले ही अरेस्ट कर ले यासंगी में जो दान जो पैदा करते हैं वो यासंगी के उसमें नेक्स्टियर कोई भी यासंगी नहीं दालना दान नहीं दालना बोले अबर केसियार के फार्मोज में या संगी के उपर चामल फैदावार कर रहे हैं उसको बताने के वास्ते के अमारे रेवन्ह रेड़ी और किसांसल के खोधर रेड़ी और वो चेर्मेंट सुभी मिलके ये कारिक्रम ना उसके उपर सबको अरेस्ट करना ये गलत बात है कोई बीजेपी वाले अनेपलायड के बारे में धर्णा कर रहें रोड़ों पर फिर रहें उनको मन मानी कर रहें उनके साथ कोई इंसाफ नहीं है सिर्फ कांग्रेस को दबाने का काम करें क्या बोले तो इतलेंगा ना दी फिर कॉंग्रेस उपर नहीं आना सोनिया गांधी थी इत्थे लोग मने बोलके अमारे उपर ही जुनूम हो रहा और दूसरी बाद अब दिल्ली गए क्या बोले हम लड़के आथ हुआ तुम बोले है मुख्य मंत्री के परिजिनों पर अनुचित टिपन्या किये तीनमार मलनना का पुथला टीरेस के कार्यो करताओं ने दहन किया कुकटपली हाउजिंग बोर्ड रोड नमर वन गांधी प्रतिमा के पास आयोज़त कार्यो कर्यम के संदर में टीरेस कार्यो करताओं ने मलनना के खिलाब मामला दर्श करने की ऐसा इसे शिकायत की मुख्यमंत्री केसियार के परिजनों के संबंद में की गई अनुचित टिपणियों को लेकर TRS के कारेकरताओं ने कुकटपली क्षेतर में तीन मार मलना का पुतला जलाया इस मौके पर TRS के नेताओं ने कहा कि राजनीती में पारिवारिक सजस्यों को खींचना बहुत ही शर्मना कारवाई है TRS के नेताओं ने कहा कि मुख्यमंत्री के परिवारिक सजस्यों के नाम पर आए तो उसे देखते हुए या सुनते हुए हम खामोश नहीं रहेंगे इसी संदर में उन्होंने तीन मार मलना को चेताओं नी भी दी इस कारेक्रम में कुकटपली विधानसभा क्षेत्र के युवा अर्ध्यक्ष साई श्री निवास कुकटपली क्षेत्र के विध्यार्दी संग प्रकोष्ट के संयुक्त सच्यों वाड सजस्य पवन कुमार पोतूरी गोपी वन्शी यादो संतोष यादो श्रीनू साके त्रिड़ी सहित अन्य कई नेता उपस्तित्थे GHMC ने हैदवाद शहर को स्वच एवं दुरगटना रहेत रहनी के लिए जनता को सचित किया है इसके अंतरगत नियमों के विपरत विहार करने पर जुर्माना लगानी के कदम उठाय जा रही है GHMC के इस कदम की एक और सराना हो रही है तो वहीं दूसरे पक्ष का कहना है कि GHMC के लोग ही गलतियां कर जनता को खत्रे में ड़केल रहे हैं ग्रेटर हैदरबाद मुन्सिपल कार्याले गाजुल रामारम के उप आयुक्त कार्याले में भी यही घटना घटी यहां कार्याले के एक्स्टेंशन भवन निर्मान कार्यर रुगजाने पर भी लोहे की सलाहें सरीय आधी असुरक्षित धन्त से सडकों पर ही छोड़ दिये गए जीहेच्यमसी की इस लापरवाईयों तता गयर जम्मरदाराना कारवाईयों पर हमारे क्षेत्रिय सम्वार दाता कल्यान की ग्राउंड रिपोर्ट निर्मानम लोंदी कोंता एक्षेंशिंद यसे निर्माना चेव पड़तुनारू आयते इकड़ वच्चिन पाबलोमेंटी यहेदी माननों उकसार चेक्चिए द्धाम् दाता आपका निर्मानम चेव लोंदी प्रस्थान कोनसागिस्ते नेटके यहें कन्ड़ पेंचेट लेदू इकड़ा मनकी कोन्नी सुवल का निपिस्थो हुँँँँँँद यहेदी इसुवल नी दारिक अड्ड़ंगा विल्लू पड़ैसी अजागरतु तो चेप्तुन इकड़ा मनकी की धरकास्टिल जेसकोडानिकी कोँचे उरुदुलोस्था उन्ता रु एज पइबनोल लोस्था उन्तारु चाला डेंजरसगा इकड़ा इकड़ा सुवल नी पेटराम जरी दिल्लू कांट्राक्ट्रम निर्वाहकमाल अगत आधिकारल मेंचे अधिकार ले प्रामाधन जरिक्ते दाने की बाज़ते यहार दीशकुँटेड़ू प्रामाधन जरिक्ते दाने की बाज़ते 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 दाने की न्याया एक अधिकार परिश्ड नी सदस्यों नी भव्य रूप से स्वागत किया है। कि महिलाओं की आजादी को बताने के लिए ही इस कायरेकरम को हाथ में लिया गया है। इस कायरेकरम में न्यायिक अधिकार परिशत त्यलंगाना के अध्यक्ष राम रेड़ी, महा सच्चिव गिरिश दारा मोनी, उपाध्यक्ष रंगारेड़ी, सच्चिव मधुकर कुमार, उपाध्यक्ष प्रवीन, नगर्शाका अध्यक्ष शीला नारेन रेड़ी, प्रभाकर आधी उपस्तित्थे। इंडिया तरभनिंची, पिंक आयन अचेप्पी इवक्ष अवैरनेस प्रोग्राम डेली लो मदला हिंदी, इरव यक्रो तेजिना, यह दाइते पार्लिमेंट लो विमेंट्स एज, मारेज एज, 18 इंच 21 इयर्स गा चेसारो, इनी समर्दिस्तु, छाला संतोशंगा विमें इंडिया की कोड़ इऑ अवैरनेस कलिगे स्तोच्टो गेस्तोच एज, डेली लो इज राली नी स्टार चेजरम देलिगिंदी, देली भारिद्वार, वुज, पुद्टर प्रदेश, मद्ध्य प्रदेश, महरास्ट्राण निंची, इरोज तलंगान लो इज राली गाव प्रोग्राम निक्ट निरुवीश्टुन नामों अधे रेकिंगा लीगल डाइट्स एक्जीगुट्व मेंबर्स तो गिरिश्वारू, रामिरेटिगारू, मदुशूदंगारू, प्रविंटेटिगारू, गंधरेटिगारू, मल्ली अंधुर खुडा, पेर अंधुर प्र प्राइट्स एक्जीग निक्ट नामों अधे रेकिंगारू, इजाक्त वडाइटाउ, मंधरेटावारं अधे रेकिंगारू, मुर्देग desapORY्शूदंगा लीगल थाईटिगारू, प्रविंटा प्रेखुड निक्टिगारू, साइबर अपरादों के प्रती जंता को कईम प्रकार से सदर किये जाने पर भी अपरादी नई नई पदतियों से अपरादे क्रिया कलापाउं को अंजाम दे रहे हैं इसी क्रम में साइबर अपरादी के वाइसी अपडेट की नाम पर लोगों को धोका दे रहे हैं साइबर अपरादी स्मार्ट फोनों इंटर्नेट को अपना जरिया बना कर अपनी हरकतों को अंजाम दे रहे हैं ये अपरादी लोगों को फोन कर अपना बैंक खाता, ATM कार्ड, पेटियम एकाउंट जैसे UPI खाता आदी बलाग हो गये हैं कहेकर उन्हें पुना प्रचालन में लाने के लिए आपके KYC को अपडेट करने की बात कहते हुए विश्वास में लेकर ये बताते हैं कि उसके लिए हम एक लिंक भेज रहे हैं इसके द्वारा आप अपना KYC अपडेट कर लें इस फोन काल से घबराएं लोग सोच में पढ़कर जल्दवाजी में उस लिंक को दबा कर अपने बैंक खाते की सारी जानकारियां उसमें भर देते हैं बस इस जानकारी को देते ही उनके खाते की में जमा पूरी रकम स्वाहा हो जाती है इसके पीछे उन साइबर अपराजियों की पैनी नजर लगी रहती है इस प्रकार की गजिविदियों पर नकेल कसने के लिए साइबराबाद पुलिस का साइबर अपराज विभाग विभिन पदत्तियों से प्रचार प्रसार कर रहा है ट्वीटर मंच से इस प्रकार की दोका धड़ी फरजी संदेशों की और ध्यान न देने तथा ऐसे फोनकालों की और दिल्चस्पिन दिखाने का सहबराबाद पुलिस ने जनता से आग्रह किया है पुलिस ने इस मामले में लोगों को चेतावन ने भी जारी की है कि वे इस प्रकार के लिंकों की और कोई ध्यान न देन यादादरी लक्ष्मी नर्समा स्वामी के नंदमरी बालकृष्णा था बोएपटी श्रीनों ने दर्शन किया इस अबसर पर मंदर की कारिकारी अधिकारी गीता तथा वेत पंड़त व्रिंद ने बालकृष्णा का भाग्विय स्वागत कर उन्हें प्रसाद प्रदान किया यादादरी लक्ष्मी नर्समा स्वामी के दर्शन करने के परश्चार बालकृष्णा ने कहा कि यह एक अध्भुत बंदिर है मेरे इश्ट देवता भी स्री लक्ष्मी नर्समा स्वामी ही है मैं अपने बच्पन से ही यादाज्री लक्ष्मिन अर्चिवा स्वामी के दर्शनाथ यहां आता रहता हूँ अभीनेता सहराजनीतिक की बने बालकृष्ण ने कहा कि इस मंदिर को बहुत ही अद्भुत डंग से विक्षित किया गया है इसे देखकर मुझे काफी आनंद की अनुभुती हो रही है आज इस मंदिर के दर्शन करना यह मेरे पूर्व जन्मों के सत कर्मों का परिडाम है जिस कारणी मुझे इस अद्भुत्ता के दर्शन हुए है जन्रल सर्जन डॉक्टर प्रकाश नहीं कहा कि देश भर में उमिक्ट्रोन की मामली में लगतार हो रही वृत्धी को देखते हुए लोगों को सतक रहना चाहिए कोवर्ट तीसरी लहर के प्रसार के खिलाफ उचित सावधानी बरतनी की सलादी हमारी प्रवक्ता श्रीकांत का आमना सामना जन्रल सर्जन डॉक्टर प्रकाश से जो उचित खान पान और मास पहन कर समाज़क दूरी का पालन करना चाहते है आज हम प्रकाश गौर्ड डॉक्टर साथ है वास्कुलार डिसीज संवर उसका डॉक्टर है और उनके पास जो अभी इंफोर्मेशन ओमिक्रॉन की जो सिंटम्स प्रिकाशिंस के बारे में जानकर जाएंगे डॉक्टर साथ आपको यह ओमिक्रॉन पे जो डिसीज हरता है उस प्रिक लिए वाइरस यह सब लोग जानते है और वाइरस हमेशा अपना रूप बदलते रहता है मतलब म्यूटेशन होते रहता है जब एक म्यूटेशन होगा तो एक वेव आएगा नहीं तो इंफेक्शन बढ़ने के चांसेस रहते हैं तो उसमें हमने लास्ट वेव में द सेल्ते रहते है और बोडि एक्स रहता था इस समय जो शिम्टम्स हमको देखने को मिल रहा है वो बैसिकली बॉडि एक्स है मतलब पैर में दरद, हाथ में दरद, पूरे शरीर में दरद होना फीवर हो सकता है और नहीं भी हो सकता है कुछ लोग फीवर के बिना ही सिर्फ बोड़ी एक से आ सकते हैं, तो यह बहुत ही इंपोर्टेंट है कि हम लोग नॉर्मल सोशल डिस्टंसिंग, मास्क पेहन के बाहर निकलना और बाहर सिर्फ जरूरत है तो ही निकलना और रेगलर हैंड सैनिटेजिशन, यह तीन ही है जो अभी हमको यह नए वेव को आने से लिक रहा है और अल्रडी इम्मनाइजेशन वैक्सिनेशन इतना जोर शोर पे चल रहा है और लास्ट वेव में बहुत सारे लोगों को हर्ड इम्मुनिटी और नाच्रल इम्मुनिटी आ गया है तो इसलिए अगर एक देड महिने के लिए हम लोग बहुत ही जागरत है नॉर्मल थ्री मोस्ट इंपोर्टेंट गुड डायेट, सोशल डिस्टंसिंग, मास्क और सैनिटाइजेशन अब्टर सब दो डोस होने के बाद भी थोड़ा जानकरी हो जारा है कि बूस्टर डोस लेना चाहिए यह कहां तक रहा है अभी तो गवर्मेंट की तरफ से क्लब यह नहीं कि आप मास निकालके सोसाइटी में घूम सकते हैं बद जागरत रहना बेरी इंपोर्टेंट है हमारे यहां बहुत सारे डॉक्टर स्कू सेकेंड दोस के बाद भी बहुत सारे लोगों को इंफेक्शन आया है बट सिवेरिटी कम है बट वी हाव तो ट्राइ हमें केसिस कम है सर तो इसके बर में थोड़ा इंफोर्ट सेकेंड बेसिकली यह यह यूरोप में स्टाट हुआ है और आफरिका में स्टाट हुआ है ओमाइक्रॉन अभी इंडिया में आने के लिए टाइम है क्योंकि बहुत सारे ट्राइबल रस्टिक्शन से बाहर के लोग एजिली अंदर नहीं आ सकते हैं और जो भी केसिस है जो 10-20 केसिस जो भी अभी हाईदराबाद में मिल रहे हैं उनको भी आइसलेट किया है गवर्मेंट ने तो चांसे सार लेस बट अल्रड़ी वैक्सिनेशन 100 करोड पार कर चुका है और अल्रड़ी हर्ड इमुनिटी और नाचरल इमुनिटी बहुत सारे लोगों को है इसके वज़े से हमको थोड़ा बहुत प्रोटेक्शन तो मिलेगा डेफिनेटली बट यह 100 परसेंट कुछ भी नहीं है कि एक बार आके गया तो दूसरी बार नहीं आएगा बुलके ग्यारेंटी नहीं है तो इसके साथ जो अ नेटेन करने पर यह आप पूरा ओमिक्रान को अवैट कर सकते है यह जानकर यह हमारे डॉक्टर साब से मिली है कैमरमन मुरली के साथ स्रीकान सिट्वीजन हैदरबाद